नमस्कार साथियों, मैं Acharya Ravi Kumar Sardana, Vastu consultant, tarot card reader, palmist and Reiki healer. आज के एक साप्ताहिक प्रोग्राम में यानी कि 28 मार्च से 3 अप्रैल के साप्ताहिक राशिफल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करता हूं। साथियों, आपका पिछला सप्ताह बहुत अच्छा गया होगा, इसको मेरी पूरी उम्मीद है, और आने वाला सप्ताह आप सबके लिए बहुत अच्छा जाए, इसके लिए मैं परम पिता परमात्मा से प्रार्थना करता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं, लेते हैं Aries राशि यानी कि मेष राशि से शुरू करते हैं, जिनका जन्म 21 मार्च से 20 अप्रैल के बीच में हुआ और आपके लिए कार्ड निकले हैं ten of wands, knight of cups and the world. तो सबसे पहले Aries राशि वालों के लिए अगर हम लोग करियर की बात करें तो करियर में इस सप्ताह ऐसा लग रहा है कि आपके ऊपर कहीं कुछ काम का बोझ ज़्यादा आता दिखाई दे रहा है। जो भी आपको अलॉटेड वर्क है, अब अगर आपका अपना बिजनेस है वो ज़्यादा बढ़ सकता है, और बिजनेस बढ़ने का मतलब है उसका प्रेशर बढ़ सकता है। यूँ तो हर कोई चाहता है कि उसका बिजनेस बढ़े, पर उसका प्रेशर आपके ऊपर बढ़ता दिखाई दे रहा है। आप अगर कहीं जॉब करते हैं, सर्विस करते हैं, कहीं एम्प्लॉय हैं, तो आपके ऊपर वर्क प्रेशर बढ़ सकता है। हो सकता है कुछ आपके कलीग छुट्टी पर हो जिसका काम भी आपको करना पड़ सकता है। आपको डिवाइन मैसेज है कि ऐसा होने की पूरी संभावना है, और इसके लिए आपको करना क्या है कि अपना काम को एक तो प्रायोरिटाइज करिए, ठीक है, आ, जो प्रायोरिटी हो उसके हिसाब से फिक्स, जो प्रायोरिटी पे ऊपर है उसको पहले करिए, राइट। दूसरा, उसको डेलीगेट करिए। जो आप दूसरों से काम करवा सकते हैं वो उनको डेलीगेट कर दीजिए। तीसरे, कुछ काम ऐसे भी होते हैं जो ना तो इम्पोर्टेंट होते हैं ना अर्जेंट होते हैं हमारे लिए, पर हमारा बहुत सारा टाइम उसमें जाता है। तो जो इम्पोर्टेंट और अर्जेंट ना हो आप उसको हटा दो। तो इस तरीके से करोगे तो आपके ऊपर जो काम का बोझ है वो काफ़ी कम हो जाएगा और फिर आपका जो सप्ताह है वो स्मूथली निकल जाएगा, आपका आउटपुट भी जो है वो काफ़ी अच्छा हो जाएगा। अब अगर बात करें Aries मेष राशि वालों के लिए रिलेशनशिप की, तो रिलेशनशिप के लिए अच्छा कार्ड है। आ, ये उनके लिए काफ़ी अच्छा कार्ड है जो एक उम्मीद लगाए हुए हैं कि साहब उनके लाइफ में कोई रोमांटिक रिलेशंस आए, कोई लव रिलेशंस बढ़े, वो डेटिंग पे जाएं, तो उनके लिए काफ़ी अच्छा ये सप्ताह शुरू होता दिखाई दे रहा है। उनकी ये इच्छा इस सप्ताह पूरी होती दिखाई दे रही है। कहीं ना कहीं कुछ रोमांटिक रिलेशंस आपकी लाइफ में आते दिखाई दे रहे हैं। तो ऐसा है तो उसको एंजॉय ज़रूर करिए, अपनी मर्यादाओं का ध्यान रखते हुए हर चीज़ को आप अच्छे से करिए, एंजॉय करिए, क्योंकि इन्हीं में से कोई रिलेशंस हो सकता है आपके आगे जाके पर्सनल रिलेशन में कन्वर्ट हो जाए, आपके आगे मैरिटल रिलेशन में कन्वर्जन हो सकता है। तो ये रिलेशन, रोमांटिक रिलेशन का मतलब ये नहीं है कि केवल डेट पे गए, आप अपने को जो एक प्लेटफॉर्म चाहिए होता है, हम सबको एक प्लेटफॉर्म चाहिए होता है कि जहाँ पर हम अपनी बातें शेयर कर सकें, वो बातें जो हम नॉर्मली किसी के साथ शेयर नहीं कर सकते, तो वो एक ऐसा प्लेटफॉर्म आपको मिलता दिखाई दे रहा है।
तो उसकी गरिमा बना के रखिएगा, उसको ऑनर दीजिएगा और फिर उस रिलेशन की कदर करते हुए उसको आगे बढ़ाइए। अब अगर मैं बात करूँ Aries राशि वालों की हेल्थ की, तो हेल्थ के लिए बहुत अच्छा सप्ताह है। कहीं पर भी कोई दिक्कत आती दिखाई नहीं दे रही है। Actually this is the ultimate card जो बताता है कि आपकी इस, इस सप्ताह एटलीस्ट, क्योंकि हम ये साप्ताहिक राशिफल करते हैं, तो इस सप्ताह आपकी हाँ, हेल्थ में कहीं कोई इशू नहीं है, आपकी हेल्थ अच्छी चलती रहेगी, उसमें कोई इशू आता दिखाई नहीं दे रहा है। तो इसलिए जो नॉर्मल प्रिकॉशंस हैं वो आप लेते रहिएगा, यानी कि जो डाइट कंट्रोल होता है वो करते रहिए। अननेसेसरी ओवर इंडल्ज मत हो जाइएगा खाने में या अल्कोहल में, राइट। तीसरा जो रेगुलर एक्सरसाइज के लिए बोला जाता है, वॉक के लिए बोला जाता है, योगा के लिए बोला जाता है, वो आपको कंटिन्यू करके रखना है, अदरवाइज आपकी सेहत काफ़ी अच्छी चलती दिखाई दे रही है। So this was all about Aries मेष राशि। Stay healthy, stay happy. अब मैं अगला कार्ड Taurus यानी कि वृषभ राशि वालों के लिए लेता हूं, जिनका जन्म 21 अप्रैल से 20 मई के बीच में हुआ और आपके लिए कार्ड निकले हैं Page of Pentacles, King of Swords and Three of Cups. तो सबसे पहले Taurus राशि वालों के लिए अगर हम लोग बात करें करियर की, तो करियर के लिए अच्छी शुरुआत होती दिखाई दे रही है। आप एक ये कह सकते हो कि जो एक ड्रीम जॉब है वो आपको मिलता दिखाई दे रहा है, जिसके लिए आप प्रयास कर रहे थे वो आपको मिलता दिखाई दे रहा है। ये भी संभावना है क्योंकि अब भी आपने अप्लाई ही नहीं किया था तो वो आपके लिए लागू नहीं होगा, तो वो अपॉर्चुनिटी इस सप्ताह आती दिखाई दे रही है कि आप अपने ड्रीम जॉब के लिए अप्लाई कर सको। आप ऑलरेडी जॉब में हो, ऑलरेडी बिजनेस में हो, तो उसमें ग्रोथ होती दिखाई दे रही है। कंफर्टेबल ग्रोथ, स्मूथ ग्रोथ, यानी कि जिसे ग्रेजुअल ग्रोथ कहते हैं, वो आपकी इस सप्ताह होती दिखाई दे रही है। तो करियर के पॉइंट ऑफ व्यू से Taurus राशि वालों के लिए बहुत अच्छा सप्ताह जाता दिखाई दे रहा है। आप इससे अगर रिलेट कर पाएँ तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलिएगा। अब अगर बात करें Taurus राशि वालों के लिए रिलेशनशिप की, तो रिलेशनशिप में थोड़ा सा कुछ ऐसा कार्ड इंडिकेट कर रहा है कि जो आपका अपोजिट सेक्स है, जो आपकी लवर हुई है ना, लवर है या है, जो भी जो भी एज अ केस में भी, वो शायद थोड़ा सा ब्लंट है, है ना। आ, कई बार वो आपको कुछ गलत भाषा का भी प्रयोग कर दिया, आ, कुछ गलत बातें भी कह दी, पर आप उसको बर्दाश्त करके उन चीज़ों को आगे बढ़ा रहे हो। आ, एक तरीके से देखें तो आपका प्लस पॉइंट है कि आप जिसको प्यार करते हो, जिसको चाहते हो, अगर उसने कुछ कह दिया तो आपने बर्दाश्त कर लिया। पर कार्ड यहाँ ये भी इंडिकेट कर रहा है क्योंकि आप आ, क्योंकि आप उसके साथ इतने इन्वॉल्व अपने को प्रतीत कर रहे हो, अपने को इतना फील कर रहे हो इन्वॉल्व, कि आप उससे अलग होने की सोच भी नहीं रहे हो। तो यहाँ मैं आपको बोलना चाहूँगा, कार्ड आपको ऐसा नहीं सजेस्ट कर रहा है कि आपको छोड़ना है, पर जब मौका मिले आपको एक बैठ के बात करने की ज़रूरत है कि भाई आपने उस समय देखो ऐसा कहा, आपको नहीं कहना चाहिए, वो आपने बात ऐसी की, आपको नहीं कहना चाहिए। आप अपनी बात कहिए ज़रूर, उसको छोड़िए नहीं, उनकी नॉलेज में लाइए। क्योंकि जब आप उस व्यक्ति को प्यार करते हैं तो ये आपकी ड्यूटी भी बनती है कि अगर वो कुछ गलत कर रहा है तो आप उसको सही भी बताएं, बजाय इसके कि मुंह से जाके बैठ जाओ। और कार्ड भी सजेस्ट कर रहा है कि आप ऐसा नहीं करने वाले हो क्योंकि आप उसको वास्तव में प्यार करते हो। वो उसकी भावनाएं हैं, वो अपनी भावनाओं पे कंट्रोल नहीं कर पाता या कर पाती। तो आपका रोल यहाँ पर बहुत पॉजिटिव होना चाहिए। उन चीज़ों को स्वीकारते हुए उसको मौका देख के या मौका निकाल के आप बैठ के बात करिए, क्लियर करिए कि this should not be repeated, है ना। करके देखिएगा, रिलेशंस आपके अच्छे हो जाएंगे। अगर मैं बात करूं Taurus राशि वालों के लिए हेल्थ की, तो हेल्थ के लिए अगेन बहुत अच्छा कार्ड निकला है। ये दूसरा कंसेक्यूटिव कार्ड है जिसमें हेल्थ हमारे साथियों की अच्छी रहने वाली है सप्ताह। पूरा इंजॉयमेंट के बाद जो पिछला सप्ताह इंजॉयमेंट करा, अब पूरा आप काम में आप लोग मशगूल हो गए और उसको आगे बढ़ाते हुए हेल्थ को एंजॉय करोगे। ये आपका कार्ड इस सप्ताह का Taurus वालों को बता रहा है। तो जब हमें ऐसे इंडिकेशन मिलते हैं कि हमारी हेल्थ अच्छी होने जा रही है, तो कई बार हम ना थोड़ा सा <coughs> सॉरी थोड़े से लेजी टाइप के हो जाते हैं कि यार ये तो मेरे को मिलना ही है, मेरे को तो होना ही है। नहीं, ये कार्ड आपको एक नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में बोल रहे हैं कि जैसे आप लाइफस्टाइल कर रहे हो वैसे करते रहोगे तो आप हेल्दी रहोगे, ठीक है। पर अगर आप ये सोच के कि आप हेल्दी रहोगे और अपनी लाइफस्टाइल अब आपने चेंज कर दी तो उसका एडवर्स इफेक्ट भी आ सकता है। तो उसको जो नॉर्मल प्रिकॉशंस है वो लेते रहिए और अच्छी हेल्थ को एंजॉय करिए। So this was all about Taurus वृषभ राशि। Stay healthy, stay happy. अब मैं अगला कार्ड Gemini यानी कि मिथुन राशि वालों के लिए लेता हूं, जिनका जन्म 21 मई से 21 जून के बीच में हुआ और आपके लिए कार्ड निकले हैं Four of Wands, the Lovers and Six of Wands. तो शुरू करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए करियर की बात। तो करियर के लिए बहुत ही अच्छा कार्ड निकला है। यह कार्ड सजेस्ट कर रहा है कि इस सप्ताह आपको कुछ ना कुछ गुड न्यूज़ मिलने जा रही है। वो गुड न्यूज़ ऐसी होगी जिसको आप अपने मिलने वालों के साथ, अपने फ्रेंड सर्कल में, अपने कलीग्स के साथ, अपने डिपार्टमेंट में, अपने रिश्तेदारों में उसको सेलिब्रेट करोगे।
बहुत अच्छी संभावना आ रही है। अचीवमेंट का कार्ड है, यानी कि जो आपने पहले काम किए थे, यानी कि जो पहले एग्ज़ाम दिए हो, इंटरव्यू दिए हो, आप बिजनेस पर्सन है तो कहीं आपने टेंडर डाला हो, कोई बड़ा काम की आप कोशिश कर रहे हो, किसी बड़े व्यक्ति से आप एसोसिएट होना चाह रहे हो, वो इस सप्ताह होता दिखाई दे रहा है। और वो इतना अच्छा होने की उम्मीद आ रही है जिसको आप सेलिब्रेट भी करोगे। और मैं आपको ज़रूर साथियों बोलना चाहूँगा कि अगर ये तो बात हो रही है कि कुछ अच्छा बड़ा होने की उम्मीद आ रही है, मैं कह रहा हूँ बड़ा नहीं भी होता, छोटा होता है, इट्स ओके, हुआ ना, सेलिब्रेट करो। अब वो सेलिब्रेशन का मतलब ऐसे नहीं है कि आप फाइव स्टार होटल में पार्टी दे रहे हो, आप अपनों के साथ बैठ के चाय समोसा भी ले सकते हो, है ना, आ, कुछ भी, कुछ भी एक एग्जाम्पल है चाय समोसा। आपके वहाँ पर अगर आ, कुछ और चलता है आपके जहाँ पर आपकी कम्युनिटी है तो वहाँ पर वो करिए, a cup of coffee sufficient. अगर वो भी पॉसिबल नहीं है, इकट्ठे होना भी, अपनी खुशी को शेयर करना भी सेलिब्रेशन है, ठीक है। बाकी चीज़ें एड ऑन हो जाती हैं, अच्छा लगता है, पर आप सबके साथ अपनी खुशी को शेयर जरूर करिएगा। अब अगर बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए रिलेशनशिप की, तो रिलेशनशिप के लिए आपका कार्ड आपको इंडिकेट करना चाह रहा है कि भाई थोड़े से आप अपने रिलेशंस में बदलाव लाइए, अपने यानी कि एटीट्यूड में बदलाव लाइए, तो आपके रिलेशंस में बदलाव आ जाएगा। अभी क्या है कि कुछ हो सकता है आपके रिलेशंस टेंस चल रहे हों, कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग की प्रॉब्लम आ रही हो, कुछ आपका ईगो क्लैश हो रहा हो, और ये कार्ड सजेस्ट कर रहा है कि आप में से कोई एक या आप दोनों वो ईगो लेके बैठे हुए हो, आप एक प्लेटफॉर्म पे, प्यार के प्लेटफॉर्म पे, कॉर्डियल रिलेशन के प्लेटफॉर्म पे आ ही नहीं रहे हो, अपनी अपनी ढपली बजा रहे हो, अपना अपना राग बजा रहे हो। नहीं, वो नहीं करना। आपके रिलेशन है ना, आपका प्यार है, वो आपकी दोस्ती है, आपकी फियांसी है, आपकी रिश्तेदारी है, तो यहाँ कोई व्यापार थोड़ी कर रहे हैं। तो जब आप प्यार कर रहे हैं, रिश्तेदारी निभा रहे हैं, तो वहाँ पर इन चीज़ों को छोड़ दीजिए, प्यार के साथ रहिए, उनकी भावनाओं को भी समझिए। क्योंकि हो क्या रहा है कि जब तक आप अपनी प्योरेस्ट फॉर्म में आके उनके साथ व्यवहार नहीं करोगे, and what is the purest form, आप जैसे हो, this is your purest form, यानी कि उसमें आपको कोई लगाव नहीं करना, कोई दिखावा नहीं करना, मैं जैसा हूं वैसा, राइट। तो वो जब आप अपनी प्योरेस्ट फॉर्म में दूसरे व्यक्ति के साथ जुड़ोगे, अब उसको आपकी आपकी सच्चाई पता चलेगी। अब आपको वो ये प्योर फॉर्म एक्सेप्ट करते हैं कि नहीं, ये दूसरे के ऊपर है।
आप अपने प्योर फॉर्म में आ जाइए, प्योरेस्ट फॉर्म, कोई दिखावा नहीं, कोई छलावा नहीं, कोई मिसगाइडेंस नहीं, नो। तो जब इस तरीके से आप रिलेशन बनाओगे, आप देखो कितने मजबूत रिलेशंस होते हैं, इतने मजबूत मजबूत की मतलब उसको फिर कोई आसानी से छोड़ तुड़वा नहीं पाएगा, आप छोड़ नहीं पाओगे उसको। तो इसके लिए प्योर होना जरूरी है। और जब आपका वो पार्टनर आपका ये प्योर फॉर्म देखेगा ना, हो सकता है कि कुछ समय के लिए दिक्कत आए, उनको वो चीज़ें दिखाई देने लग जाएं, वो चीज़ें पता चले जो आपने अब तक बताई नहीं, क्योंकि आप अपने प्योरेस्ट फॉर्म में नहीं रहे। आप तो अपने ऊपर कई पर्दे लगा के, कई चेहरे लगा के, हम सभी ऐसा करते हैं, वो मिल रहे थे। अब आपने क्या किया, वो सारे चेहरे उतार दिए। अब जब सब चेहरे उतार दिए तो जब असली चेहरा आया, हो सकता है वो चेहरा उस चेहरे से मेल ही ना खा रहा हो जिस चेहरे से उन्होंने दोस्ती या प्यार किया था। कुछ नहीं कर सकते, ये आपकी सच्चाई है। और सच्चाई हमेशा सच्चाई रहती है, अमर रहती है। वो उतर गए ना पर्द, आप ना उतारते दूसरा कभी उतार देता कोई। तो क्या हो कि अब प्योरेस्ट फॉर्म में आने के बाद आपके रिलेशंस पक्के हो जाएंगे और वो ऐसे मजबूत बन जाएंगे कि फिर नहीं छूट पाएंगे। इसको प्लीज़ आप करके देखिएगा और अगर आपको इसमें सफलता मिले कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलिएगा। अब अगर मैं बात करूं Gemini मिथुन राशि वालों के लिए हेल्थ की, तो ये तीसरा कंसेक्यूटिव कार्ड है जिसमें हेल्थ के लिए बहुत अच्छा निकल के आ रहा है। आपकी हेल्थ भी इस सप्ताह बहुत अच्छी है। अगेन फॉर छोटी सी बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि आपके जो रिचुअल्स हैं, यानी कि आप योगा करते हो, जिम जाते हो, वॉक करते हो, कुछ भी इस तरीके से जो आप अपने हेल्थ को मेंटेन करने के लिए करते हो, उसको आप करते रहिए। अदरवाइज आपकी सप्ताह हेल्थ बहुत अच्छी जा रही है। So this was all about Gemini राशि, मिथुन राशि। Stay healthy, stay happy. अब मैं अगला कार्ड Cancer यानी कि कर्क राशि वालों के लिए लेता हूं, जिनका जन्म 22 जून से 23 जुलाई के बीच में हुआ और आपके लिए कार्ड निकले हैं the Hangman, Three of Pentacles and the Queen of Wands. तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करें Cancer राशि की करियर की, तो करियर को लेके थोड़ा सा आपको कार्ड जो है वार्न कर रहा है कि जैसे कि आपकी एक जनरल भी होती है और पर्टिकुलर आपकी यहाँ बात करें Cancer राशि वालों के लिए, कर्क राशि वालों के लिए, कि आपकी इच्छा हो रही है कि आपको बहुत जल्दी रिजल्ट मिले, जो आप काम कर रहे हो उसमें जल्दी से रिजल्ट मिले, आउटपुट मिले। आप अपना एफर्ट दे रहे हो, ठीक है, पर कार्ड अब आपको क्या सजेस्ट कर रहा है कि भाई अगर आपको डिज़ायर रिजल्ट चाहिए उसके दो तीन आपको ध्यान रखने पड़ेंगे, दो तीन स्टेप्स हैं, we have you have to follow that. Number one, आपको कुछ चीज़ें फॉरगो करनी पड़ सकती हैं, कुछ चीज़ें let go करनी पड़ सकती हैं।
आ, कहीं पर कुछ आपको सेक्रीफाइस भी करना पड़ सकता है। कैसे, अभी एग्जांपल देता हूँ। मान लो आपके पास ज़्यादा बिजनेस आ गया, ज़्यादा काम आ गया। एक तो तरीका काम के लिए तो कई बार हम लोगों पे बहाना होता है, हम उसको टाल देते हैं, बहाना मार देते हैं, पर that is not the proper way. टालना is not the proper way, बहाना मारना is not a proper way. Yes, if you can, you can delegate that. So वो एक अलग प्रोसेस हो गया। आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना है। मान लो आप किसी प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, रिजल्ट नहीं आ रहा, पेशेंस रखिए, आ जाएगा। आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आपके एक दो पेपर अच्छे नहीं गए, जैसे अभी कुछ बोर्ड के एग्जाम चल रहे हैं, एक दो पेपर अच्छे नहीं गए, पेशेंस रखिए, तैयारी करते रहिए, बाकी के पेपर अच्छे जाएंगे, है ना। सेक्रीफाइस करने को आपको कार्ड सजेस्ट कर रहा है। अब सेक्रीफाइस क्या, अगर, अगर फिर से मैं अभी स्टूडेंट्स का एग्जांपल दूं जिनके एग्जाम चल रहे हैं, सेक्रीफाइस अभी आपको थोड़ा सा नींद का सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, थोड़ा टीवी का सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, थोड़ा मोबाइल का सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। ये जो मोबाइल हम लोगों के हाथ में आके सब तरीके की परेशानी हमें देता है, उसको अपना टूल बना लो, टूल बना लो, उसके मास्टर बन जाओ। हो क्या रहा है कि मोबाइल हमारा मास्टर बन रहा है और जो हमारा, अ, कीमती समय होता है वो हमसे छीन लेता है वो, है ना। तो आपको क्या करना है, मोबाइल को जब तक ज़रूरी ना हो, ज़रूर से आपको किसी फ्रेंड से डिस्कस करना है कि यार ये वाला क्वेश्चन कैसे हो रहा है, मेरे को तो नहीं आ रहा, तू गाइड कर दे, इट्स ओके। फ़ोन ऑन किया, डिस्कस किया, ऑफ करके रख दिया। या आपको लगता है कि आपका कोई साथी आपको कॉल कर सकता है, उसको ज़रूरत हो सकती है, ठीक है, इट्स ओके, साइलेंट पे रख दो, अपनी स्टडी करते रहो, और जब वो चैप्टर पूरा हो जाए या जो आपने तब तक का टारगेट बनाया था वो पूरा हो जाए, आप फ़ोन चेक कर लो देख के कि किसी का कोई मिस कॉल तो नहीं पड़ी हुई है, किसी फ्रेंड को आपकी ज़रूरत तो नहीं है, जैसे आपको ज़रूरत पड़ रही है उसको भी ज़रूरत पड़ सकती है, पर ध्यान रहे नो चैटिंग। तो इस तरीके से ये जो सेक्रीफाइस आप करोगे ना, जो अब तक आप नहीं कर रहे थे, अब क्या होगा कि आपको ज़बरदस्त रिजल्ट मिल जाएंगे। अब चाहे ये स्टूडेंट जो मेरा प्रोग्राम सुन रहे हैं ये वो करें, या जो जॉब कर रहे हैं, या जो बिजनेस कर रहे हैं, इतना करके देखिए, चेंजेस देखिए। और जब चेंजेस आए ना, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलिएगा। हाँ, अगर आपको लगता है कि मैं आपको और भी किसी टॉपिक पे पर्टिकुलरली एडवाइस दूं तो बताइए, मैं उस पर अलग से वीडियो बना के आप सबके लिए डालूंगा, जिससे आपको और बाकी सबको भी फ़ायदा हो जाए। तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखिए कि मैं आपके लिए ऐसा क्या वीडियो बनाऊं जिससे आपका स्ट्रेस लेवल थोड़ा सा दूर हो सके या एग्जाम में आपको फ़ायदा मिल सके। लिखिएगा, मैं ज़रूर बनाऊंगा। अब अगर मैं बात करूं कर्क राशि वालों की रिलेशनशिप की, तो रिलेशनशिप के लिए बहुत अच्छा कार्ड निकला है। आ, आपके रिलेशंस जो हैं वो तो ग्रो हो ही रहे हैं, उनमें और मजबूती आती दिखाई दे रही है। उसका कारण एक ये भी है कि you are very pure from inside. आप जो रिलेशंस रख रहे हो बहुत प्योरिटी के साथ रख रहे हो, आ, बिना किसी छल कपट के रख रहे हो, जैसे शुद्ध पानी, शुद्ध हवा, उस तरीके से आपके शुद्ध रिलेशंस। तो वो इतने शुद्ध, इतने प्योर रखे हुए कि अब लोग आपसे पूछने के लिए भी, गाइडेंस लेके भी आ सकते हैं कि भाई आप इतने सालों से इतने अच्छे रिलेशंस इतने सारे लोगों से कैसे बना के चल रहे हो। तो मेरा सजेशन है कि अगर आपसे कोई ऐसी गाइडेंस भी मांगता है, बहुत खुलेपन से देना, क्योंकि अब क्या होगा कि वो जो पॉजिटिव वाइब्स है अब आप उसको यूनिवर्स में और भेज रहे हो उन लोगों के माध्यम से। आप खुश हो, आपके मिलने वाले खुश हैं। अब जो आपके साथ वो जुड़ना चाह रहा है या आपको देख के अपने में इंप्रूवमेंट लाना चाह रहा है, तो इससे अच्छी क्या बात हो सकती है, है ना। अपने लिए तो हर कोई जीता है, ये दूसरों के लिए जीना हो गया, उनकी लाइफ को चेंज करना हो गया। तो आपको ऐसा मौका मिले तो ज़रूर करना। आपके अभी के रिलेशन तो अच्छे होंगे, बाकी के रिलेशन भी और अच्छे होते चले जाएंगे। बहुत अच्छा कार्ड निकला रिलेशंस के लिए कर्क राशि का। अब अगर मैं बात करूं आपकी हेल्थ की, तो हेल्थ को लेके थोड़ा सा यस आपका इमोशनली डिस्टर्बेंस हो सकता है, बहुत ज़्यादा physical labour, yes जो वर्क प्लेस बैलेंस होता है वो शायद आप नहीं कर पा रहे, जिसके कारण आपके हेल्थ के ऊपर एडवर्स इशू आ रहा है। दूसरा, थोड़ा सा इमोशनल ज़्यादा होने के कारण भी आपका स्ट्रेस लेवल बढ़ सकता है, एंग्जाइटी ज़्यादा बढ़ सकती है। और physical लेवल पे ऐसा कुछ होता दिखाई नहीं दे रहा है। तो इन दो चीज़ों को अगर आप संभाल के रख लेंगे तो आपकी हेल्थ अच्छी जाएगी इस सप्ताह। So this was all about कर्क राशि। Stay healthy, stay happy. अब मैं अगला कार्ड Leo यानी कि सिंह राशि वालों के लिए लेता हूं, जिनका जन्म 24 जुलाई से 23 अगस्त के बीच में हुआ और आपके लिए कार्ड निकले हैं the star, the high priestess and two of cups. तो शुरुआत करते हैं Leo राशि वालों के लिए करियर की। तो करियर के लिए बहुत अच्छा कार्ड है Leo राशि वालों के लिए, उनके लिए बहुत ही अच्छा कार्ड, बहुत अच्छा मैसेज लेके आया है। जो अपनी कहीं नई ओपनिंग ढूंढ रहे हैं, नया जॉब चेंज, कहीं अपना जॉब चेंज करना चाह रहे हैं, उनके लिए बहुत अच्छा कार्ड है। वो जॉब जो आप चाहते हो वो आपको मिलता दिखाई दे रहा है, वो कनेक्शन डेवलप होते दिखाई दे रहे हैं। कहाँ से ये हो जाएगा शायद आप उसका आज अंदाजा भी नहीं लगा पाओगे, पर जिसे बोलते हैं कि वो आके अपने आप आपकी गोदी में आ जाएगा वो जॉब। इस तरीके से भी मिरेकल हो सकता है आपके साथ। तो be ready for that miracle.
मिरेकल्स ऐसे ही होते हैं, वो हमारे कहने से नहीं होते हैं। Because it is your wish, it is your desire from inside. तो क्या हो रहा है कि पूरी यूनिवर्स जो है उसको मैनिफेस्ट करने में जुट जाती है। और वो कैसे मैनिफेस्ट करती है ये आपको भी नहीं पता है ना, और पता करने की ज़रूरत भी क्या है, रिजल्ट से मतलब है। तो ऐसा पूरा होने की पूरी पूरी संभावना है कि जो आप एक जॉब चेंज करने की सोच रहे हो, आ, नया जॉब ढूंढना हो, नया कुछ बिजनेस के लिए कर रहे हो, तो कहीं से भी वो अपॉर्चुनिटी एकदम आपकी गोदी में आती दिखाई दे रही है। और अगेन मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा कि ऐसा अगर होता है तो कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलिएगा। और अगर ऐसा होता है तो ये दूसरों को भी शेयर करो कि जो आपकी डिज़ायर थी वो कैसे मैनिफेस्ट हुई, उसको आप दूसरों से शेयर करो। आप अगर मेरे चैनल पर भी डालोगे तो उसको आपके साथ साथ दसियों हज़ार लोग और भी पढ़ेंगे, राइट। तो इसको करिएगा ज़रूर। अब अगर मैं बात करूं सिंह राशि वालों के लिए रिलेशनशिप की, तो कार्ड बता रहा है कि आप थोड़े से डिटैच फील कर सकते हैं अपने रिलेशंस में। जो अब तक आपके रिलेशंस चल रहे थे आप उसमें डिटैच फील कर सकते हैं। और ये कार्ड आपको सजेस्ट कर रहा है कि अब अगर वो डिटैचमेंट आ रहा है ना, उसको भी अब आप पॉजिटिव लीजिए, क्योंकि this is again divine message to you. Detach हो रहे हैं तो there is a purpose. वो डिटैच होके अब आप अपने पथ पे आगे बढ़ सकते हैं, क्योंकि वो जो आपको अटैचमेंट था वो आपको बांधे हुए था, रोके हुए था, आपकी प्रोग्रेस को, आपकी प्रॉस्पेरिटी को, आपकी हैप्पीनेस को, आपकी ग्रोथ को। अब अगर ये अंदर से आपके फीलिंग आ रही है डिटैचमेंट की, तो उसको वैसा होने दो, राइट। इनर फीलिंग है ना, उसको ऑनर करो। और अब जब आप अपने पथ पे आगे बढ़ोगे, आप देखिएगा कितने जबरदस्त आपको रिजल्ट मिलेंगे। तो एक ये जो फीलिंग अगर आती है, ये उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो Leo राशि वाले के लिए इस सप्ताह अगर ऐसी फीलिंग कुछ मन में आती है, जस्ट अपनी इनर वॉइस सुनिए, अपने अंदर की आवाज़ सुनिए कि आपको लग रहा है कि बस हो गया, ओके। जहां आपने इस चीज़ को एक्सेप्ट किया, आपकी ग्रोथ के दरवाजे खुल जाएंगे, आपकी दौड़ शुरू हो जाएगी, आप वो ऊंचाइयां छू सकते हो जो अभी आपने अगेन सोचा नहीं था, जैसा कि मैंने आपके करियर के उसमें भी कहा था। आपको अपॉर्चुनिटी मिलती दिखाई दे रही है, कहाँ से आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते। इसी तरीके से अगर ये डिटैचमेंट की फीलिंग आती है, उस फीलिंग को आने दो, एब्जॉर्ब होने दो और उसको ऑनर करो। और अब जब उससे डिटैच हो जाओगे, उस बंधन से अपने को मुक्त कर लोगे, आपके ग्रोथ के रास्ते खुल जाएंगे। करके देखिएगा और प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलिएगा।
अब अगर मैं बात करूं सिंह राशि वालों के लिए हेल्थ की, तो हेल्थ के लिए थोड़ा सा आपके लिए डिवाइन मैसेज है। डिवाइन मैसेज ये है कि थोड़ा सा आप अपने सेहत का ख्याल रखिए, अपनी बॉडी का ख्याल रखिए। आप जितना दूसरों का ख्याल रखते हैं उतना अपना भी ख्याल रखिए, क्योंकि कार्ड सजेस्ट कर रहा है कि आप बहुत ज़्यादा अपना ध्यान नहीं रख पा रहे हो। आप चाहते हो, चाहते हो कि मैं हेल्दी रहूं, स्वस्थ रहूं, राइट, पर उसके लिए जो जो रिक्वायरमेंट होती है आप पूरे नहीं कर पा रहे हो फॉर सम और अदर रीज़न। हो सकता है आप अंदर से बहुत ऑनेस्ट हो, पर आ, वो जो अभी तक का आलसपना कह लो, लेथर्जी एटीट्यूड कह लो, प्रोक्रास्टिनेशन कह लो, कल कर लेंगे, ये सब जो है ना, इसके कारण आप अभी नहीं कर पा रहे। पर आपका कार्ड सजेस्ट कर रहा है कि ऐसा करो, अपनी बॉडी को प्यार करो, उसके साथ प्यार से रहो, उसकी जो ज़रूरतें हैं वो पूरी करो। अगर बॉडी का खाना एक ज़रूरत है तो एक्सरसाइज भी एक ज़रूरत है, उसकी प्रॉपर नींद भी ज़रूरत है। और प्रॉपर नींद का मतलब है छः से सात घंटा साउंड स्लीप सफिशिएंट। उसके आगे सोते हो तो अपने ऊपर अगेन आप अत्याचार करते हो, अपनी बॉडी के साथ जस्टिस नहीं करते हो आप। इन चीज़ों का ख्याल रखो, आपकी सेहत भी आगे समय में बहुत अच्छी होगी। So this was all about Leo राशि। Stay healthy, stay happy. अब मैं अगला कार्ड Virgo यानी कि कन्या राशि वालों के लिए लेता हूं, जिनका जन्म 24 अगस्त से 23 सितंबर के बीच में हुआ और आपके लिए कार्ड निकले हैं Ace of Cups, Five of Pentacles, King of Cups. तो सबसे पहले Virgo राशि वालों के लिए अगर हम लोग बात करें करियर की, तो बहुत अच्छा कार्ड निकला है आपका। इस सप्ताह नई अपॉर्चुनिटीज आती दिखाई दे रही हैं, नए एवेन्यूज खुलते दिखाई दे रहे हैं, नया जॉब मिल सकता है, जॉब में हाइक मिल सकती है, प्रमोशन मिल सकता है। और वास्तव वैसे भी अगर देखें जो मार्च है वो बहुत से डिपार्टमेंट में exam and interview and promotion का होता है। तो वो लोग Virgo राशि के, कन्या राशि के जो मेरा प्रोग्राम सुन रहे हैं, मैं उनको शुभकामनाएं भी देता हूं सफलता के लिए, क्योंकि इस सप्ताह रिजल्ट उनके फेवर में आता दिखाई दे रहा है। और अगेन मैं आपसे चाहूँगा कि अगर ऐसा होता है आपके साथ तो उसको कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलिए। Let universe know, let universe know. इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से लोगों को पता चले, यूनिवर्स तक पता चले कि आपके साथ ये हुआ, आपको वो खुशियाँ मिली जो आप डिजर्व करते थे, जो आप विश करते थे, जो आपकी डिज़ायर थी वो पूरी हुई रिगार्डिंग your career, right. तो अच्छा है, नई ओपनिंग आ रही है, ग्रोथ हो रही है, इसको एंजॉय भी करिएगा और मेंशन भी जरूर करिएगा। अब अगर मैं बात करूं आपकी रिलेशनशिप की, तो थोड़ी सी रिलेशनशिप में आ, दिक्कत आ सकती है इस सप्ताह। दिक्कत इन द सेंस कि जो जिसको आप प्यार करते हैं बहुत ज़्यादा, देखिए वैसे भी हमें धोखा कौन देता है? धोखा कोई अनजान व्यक्ति हमें नहीं देता प्यार में। प्यार में धोखा वही देता है जिसको हम प्यार करते हैं, या जो हमें प्यार कर रहा है, प्यार करने का ढोंग कर रहा है या कर रही है, धोखा उसी से मिलेगा, है ना।
सॉरी, जिसे कहते हैं कि अपने ही धोखा देते हैं, पराये थोड़ी दे पाएंगे, राइट। तो वो आपके साथ हो सकता है रिलेशंस में आपके रिलेशन टूट सकते हैं, आपका दिल भी टूट सकता है, आप थोड़े से परेशान हो सकते हैं रिलेशन को लेके। पर मैं सिर्फ या सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि अभी स्टेटस को मेंटेन करिएगा, यानी कि उस पर कोई भी ना तो रिएक्शन ना रिस्पॉन्स आपको देने की ज़रूरत है। उसको केवल जो भी जिसने किया, उसने आपको बुरा भला कहा, इट्स ओके, उसने आपको छोड़ दिया, इट्स ओके, उसने आपको धोखा दिया, इट्स ओके। आपको इस सप्ताह उसके ऊपर कोई ना तो रिस्पॉन्स देना ना रिएक्ट करना है। अब देखिए जब ये सप्ताह बीत जाएगा चीज़ें कैसे चेंज होंगी, इस प्रैक्टिकल को भी आप करके देखिएगा और जो इसका आउटकम आए उसको कमेंट सेक्शन में लिख के सबके साथ शेयर जरूर करिएगा, एटलीस्ट मेरे को तो पता चले। अब अगर बात करें Virgo राशि वालों के लिए हेल्थ की, तो हेल्थ को लेके यस थोड़ा सा आप जो है अपने जो चीज़ें हैं उसको दूसरों पे ज़्यादा आप डाल रहे हैं। जैसे कि अगर कोई दूसरा आपके साथ घूमने जाएगा तब आप जाओगे, दूसरा अगर आपके साथ कोई जिम जाएगा तब आप जाओगे, कोई आपको डाइट वाला खाना देगा, है ना, पूरे जिसमें न्यूट्रिशन वाले खाना देगा तब आप लोगे, अदरवाइज आप कैजुअल अपना अप्रोच रखोगे। नो, ये आपको नहीं करना। कार्ड सजेस्ट कर रहा है कि ये जो एक आपका अथॉरिटेटिव एटीट्यूड हो जाता है दूसरों के प्रति कि वो मेरे लिए करें, तो भाई आपको अपनी सेहत का ध्यान खुद रखना है, कोई आपके लिए ध्यान रख नहीं पाएगा। और अगर आप अपनी सेहत का ध्यान रख लोगे तो इसमें कहीं दिक्कत भी नहीं आने वाली है, ये भी कार्ड आपको सजेस्ट कर रहा है। तो इतना आपको करने की ज़रूरत है। This was all about Virgo कन्या राशि। Stay healthy, stay happy. अब मैं अगला कार्ड Libra यानी कि तुला राशि वालों के लिए लेता हूं, जिनका जन्म 24 सितंबर से 22 अक्टूबर के बीच में हुआ और आपके लिए कार्ड निकले हैं seven of pentacles, ace of pentacles and page of swords. तो सबसे पहले Libra राशि वालों के लिए अगर हम लोग बात करें करियर की, तो पॉजिटिव कार्ड है। Positive card in the sense कि आप काम अच्छा कर रहे हो, आपको रिजल्ट मिल रहे हैं, पर उसमें एक नेगेटिव फैक्टर साथ में जुड़ा हुआ है। नेगेटिव फैक्टर साथ में जुड़ा हुआ है कि आपका एक ऐसा एटीट्यूड बन गया है, एक आपका ऐसा नेचर बन गया है कि आप हर थोड़ी देर के बाद अपने काम को एवेल्युएट करते हो, है ना, कि देखें कितना इसका, मेरा कितना काम हो गया, कितना रह गया, कितना हो गया। तो क्या होता है कि वो जो आपका प्रेसियस टाइम है ना, वो उसमें निकल जाता है। कार्ड आपको सजेस्ट कर रहा है कि आप अपना काम जो आपने रूटीन बनाया हुआ है उसके हिसाब से करते चले जाओ, आपको रिजल्ट मिलते चले जाएंगे। उनको बार बार रुक के देखने की ज़रूरत नहीं है, आपकी अपनी एनर्जी भी वेस्ट होएगी, आपके वर्किंग आवर्स भी वेस्ट जाएंगे, आपका आउटपुट भी कम होगा। आपका आउटपुट कम होने से आपका रिजल्ट इफेक्ट करेगा, आपके प्रमोशन पे असर आएगा, आपके रिकॉग्निशन पे असर आएगा, आपके अपनी जो क्रेडिट है उसके ऊपर असर आएगा।
तो क्योंकि आप में नॉलेज अच्छी है, क्योंकि आप अच्छा आउटपुट देते हो, तो बस उसको आप करते चले जाओ। यस, यहाँ पर यह मतलब नहीं कि आप अपने काम को रिव्यू ना करो, रिव्यू करना अलग है, बार बार देखना, उसको जज करना कि कितना हो गया कितना नहीं हो गया, वो नहीं, राइट। अब अगर बात करूं तुला राशि वालों के लिए रिलेशनशिप की, तो गुड न्यूज़, आपके इस सप्ताह लाइफ में कोई नए रिलेशंस आते दिखाई दे रहे हैं, कोई नए रोमांटिक रिलेशन बन सकते हैं। आ, मैरिज फिक्स होने की भी गुंजाइश बहुत अच्छी है। और अगर आप बिजनेस एसोसिएट कोई ढूंढ रहे हैं, बिजनेस पार्टनर कोई ढूंढ रहे हैं कि आपके बिजनेस में भी कोई आपका साथ दे, तो इस सप्ताह तुला राशि वाले वो व्यक्ति जो अपना कोई बिजनेस पार्टनर ढूंढ रहे हैं, उनको इस सप्ताह बिजनेस पार्टनर भी मिलता दिखाई दे रहा है। और मैं कहना जरूर चाहूँगा कि अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो उसको कमेंट सेक्शन में लिख के सबके साथ शेयर जरूर करें। अब अगर बात करें Libra राशि वालों के लिए हेल्थ की, तो भाई थोड़ा सा हेल्थ का ख्याल रखो। ये जो आपका गुस्सा है ना, ये आपकी हेल्थ तो ख़राब करेगा, बाकी चीज़ें भी ख़राब कर देगा। बाकी चीज़ें यानी कि आपके उससे पहले रिलेशंस की बात की, उससे पहले हमने आपकी करियर की बात की, तो जो आपका एग्रेसिव एटीट्यूड है, जो आप एंगर है आपका, ये आपको ख़राब कर रहा है, आपको डैमेज कर रहा है, आपकी हेल्थ को तो डैमेज कर रहा है, आपके रिलेशंस भी धीरे धीरे डैमेज हो जाएंगे। कोई किसी का गुस्सा बर्दाश्त नहीं करता, क्यों करें भाई? हर कोई ये चाहता है कि मेरे से प्यार से बात करो, आप भी प्यार से बात करो ना। आपका भी तो यही, आप क्या चाहते हो कि आपके साथ कोई गुस्से से बोले, एग्रेसिव कोई बोले, मिसबिहेव करे, गलत शब्दों का प्रयोग करे? नहीं चाहते हो। और अगर कोई करता होगा तो आप तो बहुत ही ज़्यादा आग बबूला हो जाते होगे। This is your nature. तो जब आप ऐसे होते हो तो आप वैसे भी तो दूसरों के साथ वही करो जो आप चाहते हो, राइट। अगर नहीं करते हो आपकी सेहत खराब होने की पूरी पूरी गुंजाइश आ रही है। तो control your anger, control your aggressiveness, ठीक है। जबान पे भी थोड़ा सा कंट्रोल करिए, बहुत ज़्यादा तीखा डिमांड कर रही है आपकी जीभ, उस पर भी कंट्रोल करिए, राइट। अल्टीमेटली वो एसिडिटी के ऊपर, एसिडिटी भी प्रॉब्लम आपको क्रिएट कर देगी, थोड़ा सा ध्यान रखिए इसके। तो this was all about Libra. Stay healthy, stay happy. अब मैं अगला कार्ड Scorpio यानी कि वृश्चिक राशि वालों के लिए लेता हूं, जिनका जन्म 23 अक्टूबर से 22 नवंबर के बीच में हुआ और आपके लिए कार्ड निकले हैं the Hierophant, seven of cups and two of pentacles. तो अगर बात करें वृश्चिक राशि वालों के लिए आ, करियर की, तो कार्ड आपको सजेस्ट कर रहा है कि हो सकता है आप अपने काम में कहीं कोई रुकावट आ जाए आपकी, कहीं कोई समस्या आ जाए आपकी, आ, कोई आप काम कर रहे हैं, प्रोजेक्ट पे लगे हुए, वो कंप्लीट नहीं हो पा रहा, आपने अपने सारे एफर्ट लगा दिए पर आपको रास्ता नहीं मिल रहा, वो फॉल्ट पता नहीं चल पा रहा कि आपका प्रोजेक्ट क्यों कम, आ, पूरा नहीं हो पा रहा है ना। आप कुछ अचीव करना चाह रहे हो, वो अचीव नहीं हो पा रहा।
भटक रहे हो आप, आ, आपके कुछ कलीग्स भी, कुछ चाहने वाले भी जो साथ में हैं वो आपको मिसगाइड कर रहे हैं, जिसके कारण आपका डिज़ायर रिजल्ट नहीं आ पा रहा। आप एग्ज़ाम पास करना चाह रहे हो, आप एग्ज़ाम क्रैक करना चाह रहे हो, पर आपके एफर्ट्स के बाद भी आप एग्ज़ाम क्रैक नहीं कर पा रहे हो, कंपटीशन क्रैक नहीं कर पा रहे हो। कार्ड आपको सजेस्ट कर रहा है कि you need a proper guidance. Proper guidance मतलब जो आपके बड़े हों, आपके गुरु हों, आपको आपके मेंटोर हों, आप उनके पास जाओ, उनसे बात करो। आ, थोड़ा सा इसको और मैं अगर आपको बताऊं जहाँ से, जिससे कि कंफ्यूजन ना, मान लो आप एक डिपार्टमेंट में काम करते हैं, आ, आप थोड़े से एज में ज़्यादा हैं, कंप्यूटर पे काम कर रहे हैं, कहीं पर कंप्यूटर में उलझ गए। अब जो जूनियर्स हैं, जो आजकल के बच्चे हैं, वो कंप्यूटर में बहुत तेज हैं। तो ऐसा अगर आप देखें, गुरु मतलब ये नहीं कि जो आपसे उम्र में बड़ा हो, गुरु मतलब जो आपसे नॉलेज में बड़ा हो। तो वो जो आपसे छोटे भी है ना, आप उनसे रिक्वेस्ट करके करिए कि यार देखिए मेरा नहीं हो रहा, please solve it, they will happily help you. और जब इस तरीके से करोगे आपके काम भी निपट जाएंगे, आपकी ग्रोथ भी हो जाएगी। बहुत ज़्यादा ज़रूरत है आपको इस सप्ताह, ध्यान रखिएगा। अब अगर बात करें वृश्चिक राशि वालों के लिए रिलेशनशिप की, तो अच्छा कार्ड है उनके लिए, ज़्यादा अच्छा कार्ड दिख रहा है जो आ, शादी के लिए रिश्ते ढूंढ रहे हैं, है ना, आ, अच्छी बहू के लिए, अच्छे दामाद के लिए, अच्छी पत्नी के लिए, अच्छे पति के लिए रिश्ते जो ढूंढ रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छा कार्ड है। और मैसेज है कि भाई देखो आपके पास ऑफर तो कई आएंगे, इस सप्ताह भी ऑफर आएंगे, पर ये कार्ड सजेस्ट कर रहा है कि आपको उनमें से एक चुन लेना होगा। जो जो आपके मापदंड बनाए थे कि मेरी वाइफ ऐसा हो, उसमें ये गुण होने चाहिए, मेरा हस्बैंड ऐसा हो, उसमें ये गुण होना चाहिए, जो भी मापदंड था उसमें अगर मैक्सिमम टिक हो रहे हैं तो आप कर लो। देखो परफेक्शन तो कुछ भी नहीं होता, छत्तीस गुण तो मिलते नहीं है, है ना। तो जब छत्तीस गुण नहीं मिलते तो जो कम मिल रहे हैं उसको एडजस्ट करके चल लो भाई, सुखी रहोगे। क्योंकि अल्टीमेटली जो आपकी मैरिज है आपके एडजस्टमेंट पे चलती है, वो पंडित के बताए गुणों से नहीं चलती है। मेरे पास बहुत ऐसे केस आते हैं कि अट्ठाईस अट्ठाईस तीस तीस गुण मिलते हैं, पर उनकी शादी एक महीना भी नहीं चली। कई फैक्टर हो जाते हैं। भगवान ने आपको इकट्ठा रहने के लिए बनाया, पर आपने अपने नेचर से वो खाई बीच में पैदा कर ली। आपको एक कार्ड सजेस्ट कर रहा है कि जो आपको ऑफर इस बार मिलता दिखाई दे रहे हैं, जो ऑप्शन आ रहे हैं उन्हीं में से एक ऑप्शन आप चुन लो, नहीं तो हो सकता है इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी फिर ना आए, राइट। अब अगर मैं बात करूं Scorpio वृश्चिक राशि वालों के लिए हेल्थ की, तो आप हेल्थ में भी थोड़ा सा डामाडोल होते दिखाई दे रहे हो, क्योंकि आपको लग रहा है कि मैं अपनी हेल्थ मेंटेन करूं या अपने काम को मेंटेन करूं, मैं अपनी हेल्थ मेंटेन करूं या अपने रिलेशंस को मेंटेन करूं। पर मैं बताऊं, आपका कार्ड सजेस्ट कर रहा है कि आप में कैपेबिलिटी है, आप दोनों चीज़ें अच्छे से कर सकते हो, डोंट गेट कंफ्यूज। यस, थोड़ा सा डिस्टर्बेंस आ रहा है, मानसिक तनाव बढ़ता दिखाई दे रहा है, आपका बढ़ा हुआ है, एंग्जाइटी लेवल भी बढ़ा हुआ है, कुछ चीज़ें आप बहुत सोच रहे हो, कोई चीज़ें हैं जो आपको डिस्टर्ब कर रही हैं। और मैं साथियों आपको बताऊं, अगर उस डिस्टर्बेंस के साथ भी आप अगर एक्सरसाइज पे जोर देने लगते हो, ऐसा कहा जाता है कि अगर आप वॉक करते हो ना और अगर आपकी सेहत अदरवाइज ठीक है तो जॉगिंग करो, तो उसमें क्या होगा कि ऐसे आपके केमिकल्स निकलते हैं कि वो जो आपका स्ट्रेस लेवल है वो ख़त्म कर देते हैं। ठीक है, अब क्योंकि मैं मेडिकल फील्ड से नहीं हूँ तो उन केमिकल्स का नाम तो मैं नहीं दे पाऊंगा, अभी मैं बोलूँ नाम गलत निकले कोई फ़ायदा नहीं, पर yes it is a proven fact कि जब आप जॉगिंग करते हैं, वॉकिंग करते हैं, तो जो आपके, अ, केमिकल्स निकलते हैं वो आपके स्ट्रेस लेवल को दूर करते हैं। तो आपको ये अच्छा, आप में कैपेबिलिटी भी है, कार्ड सजेस्ट कर रहे हैं you are capable of handling these two, your health means your exercise, your walk, your yoga, your Zumba, your, uh, gym, plus your relations, plus your work. You are capable of handling it. तो अपने को लेके कंफ्यूज मत करो, आप कैपेबल हो, करो, अपनी सेहत के ऊपर ध्यान दो। तो wish you all the best, stay healthy, stay happy. अब मैं अगला कार्ड सैगिटेरियस यानी कि धनु राशि वालों के लिए लेता हूं, जिनका जन्म 23 नवंबर से 22 दिसंबर के बीच में हुआ और आपके लिए कार्ड निकले हैं six of cups, the emperor and the moon. तो सबसे पहले धनु राशि वालों के लिए अगर हम लोग करियर की बात करें तो अच्छा कार्ड है। अच्छा कार्ड इन द सेंस है कि अगर आप कुछ काम करना चाह रहे हैं, है ना, जैसे कि दो एग्जाम्पल हमारे दो हिस्सों में हम लोग मेनली बांट लेते हैं, एक वो लोग जो कहीं जॉब करते हैं, दूसरे वो जिनका अपना बिजनेस है। तो जो जॉब करते हैं वो अगर प्रमोशन की बात कर रहे हैं, आगे बढ़ने की बात कर रहे हैं, तो कोई ना कोई उनको इस बार ऐसा मिलेगा जो उनकी प्रमोशन में हेल्प करेगा, जो उनकी ग्रोथ में हेल्प करेगा, जो, अ, उनके टारगेट पूरा करने में हेल्प करेगा। और अगर आप बिजनेस कम्युनिटी के हैं, बिजनेस आपका है, आप बिजनेस ओनर हैं, किसी भी रूप में आप, अ, एंटरप्रेन्योर हैं, आपकी इंडस्ट्री है, किसी भी रूप में शोरूम है, छोटी शॉप है, कुछ भी है, आपको कोई ना कोई इस समय ऐसा व्यक्ति मिलेगा और आपको वो चीज़ें अचीव करने में सहायता करेगा जो आप चाहते हो। लाइक आप बिजनेस में जो ग्रोथ चाह रहे थे वो संभव नहीं हो पा रहा था, तो वो कोई व्यक्ति आपका पुराने मिलने वाला आपके साथ आ सकता है, आपके साथ जुड़ सकता है, आ, वो आपको फाइनेंशियली हेल्प भी कर सकता है, इमोशनली हेल्प भी कर सकता है जहां ज़रूरत हो, आपको उसका स्किल भी दे सकता है। तो ज़रूरी नहीं है कि कोई जो आपके साथ जुड़ेगा वो आपको पैसे की सहायता करेगा। मान लो आपके पास वो स्किल नहीं है, नॉलेज है, ध्यान रखिएगा, नॉलेज है, स्किल नहीं है, तो वो आपको स्किल दे देगा। ठीक है, तो इस तरीके से कोई ना कोई व्यक्ति आपके साथ इस सप्ताह जुड़ता दिखाई दे रहा है जो आपकी ग्रोथ में सहायक होगा।
और अगेन मैं कहना चाहूँगा साथियों कि अगर आपके साथ ऐसा होता धनु राशि वालों के साथ, कमेंट सेक्शन में लिख के शेयर जरूर करिएगा कि आपके साथ ऐसा हुआ, right. Let universe and others know कि आपको ऐसा मिला साथी और कार्ड में जो था वो आपके लिए भी सही निकला, राइट। अब अगर बात करें धनु राशि वालों के लिए रिलेशनशिप की, तो रिलेशनशिप को लेके कार्ड बता रहा है कि थोड़े से ना जो आप एक अपने को एक आ, सख्त मिजाज व्यक्ति जो आप अपने को बनाए रखते हो कि मैं किसी से मिलूंगा नहीं या मिलूंगी नहीं, I am not that type of lady, I am not that type of guy. नहीं यार, what is it that type यार। हम यहाँ पर अब इंसान के लिए क्या बोला जाता है, वी आर सोशल एनिमल, तो we have to be social. वहाँ पर ये जो नाक है, ये ईगो है, ये इसको अलग रख देना है। जितने लोगों से मिलोगे उतनी आपकी ग्रोथ होगी। एक बहुत ही अच्छा प्रोवर्ब भी बोला जाता है, your network is your net worth. तो जितना ज़्यादा आपका नेटवर्क होएगा उतनी ज़्यादा आपकी नेटवर्थ हो जाएगी। इस पे काम करिए और अपनी नेटवर्थ बढ़ाइए। अब अगर मैं बात करूं धनु राशि वालों के लिए हेल्थ की, तो हेल्थ में यस थोड़ा सा मानसिक तनाव इस सप्ताह आ सकता है। कुछ चीज़ें आपको डिस्टर्ब कर सकती हैं, वो ऐसी चीज़ें जो ऑफकोर्स डिस्टर्ब तो वही करेंगी चीज़ें जो आप नहीं चाहते हो। आ, कुछ इमोशनल डिस्टर्बेंस हो सकती है, आ, कुछ ऐसी चीज़ें हो सकती हैं जिसको लेके आप परेशान हो। तो कार्ड बता रहा है कि साहब इंट्यूटिव होके काम करिए, जो आपका इंट्यूशन में आए, जो आपका सबकॉन्शियस माइंड बोले कि ऐसा कर लो, वो करना है। मेन बात यह है कि जो हेल्थ को मेंटेन करने के लिए, देखिए दो हेल्थ है, एक हमारी physical एक मेंटल। physical हेल्थ में इस सप्ताह आपका इशू आता नहीं दिखाई दे रहा, इशू इस समय आता दिखाई दे रहा आपका मेंटल हेल्थ में। मेंटल हेल्थ हमारी कब दिक्कत देती है? जब हम डिप्रेस होते हैं, जब हम एंग्जाइटी में होते हैं, जब हम लो फील करते हैं, जब इमोशनली हम डिस्टर्ब हो जाते हैं। तो क्या करना है आपको, इन्हीं चार पॉइंट पे अपना काम करना है इस सप्ताह, जो आप physical मेंटेन करने के लिए करते जाओ इसको, जिससे कि आपको कोई किसी का झटका आपके लिए बड़ा झटका ना लग जाए, क्योंकि आप इमोशनल व्यक्ति हो, आपको वो दिक्कत दे सकते हैं। इस पे जब आप काम करोगे तो आपकी मेंटल हेल्थ भी ठीक रहेगी, क्योंकि एक बार आप अगर आप टूट गए ना या डिस्टर्ब हो गए, एंग्जाइटी लेवल बढ़ गया, डिप्रेशन में चले गए, या तो दवाइयाँ खाओगे आपका आउटपुट कम हो जाएगा, और दवाइयाँ खा के भी उसका आज तक कोई दवाई बनी नहीं जो डिप्रेशन का इलाज कर सके, है ना। उसका सबसे बड़ा इलाज आप खुद हैं। इन चीज़ों को लेट गो करने की आदत डाल दो। कोई कुछ कह रहा है लेट गो करो, अपनी सेहत पे मत लो, सेहत को एंजॉय करो, right. So this was all about Sagittarius धनु राशि। Stay healthy, stay happy. अब मैं अगला कार्ड कैप्रिकॉर्न यानी कि मकर राशि वालों के लिए लेता हूं, जिनका जन्म 23 दिसंबर से 20 जनवरी के बीच में हुआ और आपके लिए कार्ड निकले हैं।
The tower, seven of swords and seven of wands. तो कैप्रिकॉर्न मकर राशि वालों के लिए अगर हम लोग बात करें करियर की, तो करियर में थोड़ा सा मकर राशि वालों के लिए इस सप्ताह कुछ हिलता डुलता सा दिखाई दे रहा है। एक तो थोड़ा सा ये कार्ड सजेस्ट कर रहा है कि आप कुछ ऐसे तरीके से काम कर रहे हो जो आज की डेट में वैलिड नहीं है। वैलिड इन द सेंस कि मान लो अगर आप टाइपराइटर पे अभी टाइप करने लग जाओ तो क्या होगा, आपका टाइम भी ज़्यादा खर्च होगा, एफिशिएंसी भी ज़्यादा जाएगी, आउटपुट कम हो जाएगा। तो आज की क्या ज़रूरत है, आप अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप पे काम करो, उसमें क्या होगा, करेक्शन भी ठीक से हो जाएंगे, प्रिंट चाहिए तुरंत प्रिंट भी आ गया, ठीक है। एक एक को आपको टाइप करने के बाद देखने की ज़रूरत नहीं है, ऑटो करेक्शन हो जाएगा। तो ये चीज़ें आपको अपनाने की ज़रूरत है अपने वर्क प्लेस पे, ठीक है। कुछ ये और चीज़ बता रहा है कार्ड, कार्ड ये भी बता रहा है कि कुछ और इसके अलावा भी चीज़ें ऐसी जिसको आप पकड़ के चल रहे हो कि मैं तो ऐसे ही करूँगा, एक जो लगा बधा तरीका है मैं ऐसे ही करूँगा। ये दो चीज़ों के कारण आपका क्या है कि आउटपुट ख़त्म हो रहा है, आपकी एफिशिएंसी डाउन हो रही है, आपका रिजल्ट माइनस में जा रहा है। इसको कंट्रोल करने के लिए सिर्फ यही तरीका है कि जो आज की चीज़ है उसको आप एक्सेप्ट करो, जो आज की ज़रूरत है उसको एक्सेप्ट करो, उसके तरीके से अपने को चेंज करो। देखो सिस्टम आपके हिसाब से चेंज होने वाला नहीं है, whether you like it और नॉट। अपने को सिस्टम के अनुसार चेंज करो, उस सिस्टम पे काम करना शुरू कर दो, अब आपकी नॉर्मल शुरू हो जाएगी, रिजल्ट नॉर्मल आने लग जाएंगे और ग्रेजुअली इंप्रूव होने लग जाएंगे। इसको करिएगा। अब अगर बात करें मकर राशि वालों के लिए कर, रिलेशनशिप की, तो रिलेशनशिप के लिए भी बहुत अच्छा कार्ड नहीं है। अक्सर मैंने देखा है कि एक कार्ड अगर अच्छा नहीं होता तो दूसरा कई बार उससे क्योंकि लीक हो जाता है। अगर मैं अपने वर्क प्लेस पे अच्छे से काम नहीं पर, कर पा रहा हूँ तो रिलेशन में कहाँ से मेंटेन कर लूँगा? मैं तो वही व्यक्ति हूँ ना, मैं तो अलग हूँ नहीं। यही आपके साथ भी, मकर राशि वालों के साथ भी होता दिखाई दे रहा है। कहीं ना कहीं आप या तो आप किसी को चीट कर सकते हो या कोई आपको चीट करेगा, है ना। और साथियों प्लीज़ बहुत ध्यान रखिए, क्योंकि मेरे पास आजकल बहुत ऐसे बच्चों के फ़ोन आते हैं जो मेरे से गाइडेंस मांगना चाहते हैं कि साहब उनको उसने चीट किया, उनकी गर्लफ्रेंड ने चीट किया, उनके बॉयफ्रेंड ने चीट किया, कई सालों के रिलेशन के बाद पता चला कि उनके दूसरों के साथ भी रिलेशंस थे। तो ये चीज़ें हैं ना, आ, देखो आपकी भी लाइफ और दूसरे की भी लाइफ ख़राब करेंगे। तो दूसरा आपको अगर चीट करता है वो आपके हाथ में नहीं है, ठीक है, आप ना करो ये आपके हाथ में है। तो कार्ड आपको सजेस्ट कर रहा है कि कोई भी काम ऐसा ना करिए जो आपको नहीं करना चाहिए रिलेशंस को लेके।
किसी के अच्छे रिलेशन हैं, कोई ऐसा काम ना करें कि आपको लगे कि मैं ऐसा कुछ कर दूं उनके रिलेशन खराब हो जाए। No, it is not your job. आप मान लो ए को चाहते हो, वो बी को चाहती है, अब वो ए आपको चाहे, ये कहाँ लिखा है, वो उसको चाहती है, चाहने दो। अब आपने कोई ऐसा काम किया कि उन दोनों के बीच में झगड़ा हो जाए, what you will get. मान लो टेम्परेरी आपने उसको इस तरीके से अपनी तरफ खींच भी लिया, कल तो सच्चाई पता चलेगी। अब अगर अभी अगर आपसे वो नॉर्मल है, अगली बार वो आपसे हेट करने लग जाएगी। सो don't do. ये सबके लिए ऐसा है, हर टाइप के रिलेशंस के लिए। ये कार्ड मैं बहुत सीरियसली लेता हूँ और बहुत सीरियसली आप लोगों को गाइड करने की भी कोशिश करता हूँ, क्योंकि क्या है कि साथियों, हमारे रिलेशंस की जो बुनियाद है, बेस है ना, वो विश्वास के ऊपर है। और अगर हम किसी भी रूप में अगर उस रिलेशन में विश्वास तोड़ते हैं, आज हमने किसी का विश्वास तोड़ा, कल को कोई हमारा तोड़ेगा, क्योंकि तो यूनिवर्सल लॉ है, हमें वही मिलेगा जो हम दे रहे हैं, एंड नॉट नेसेसरी उसी से जिसको हमने किया, कहीं से भी मिलेगा। और फिर हमें लगेगा कि यार हमने ऐसा क्या किया जो हमारे साथ ऐसा हुआ। तो किसी के साथ कुछ गलत मत करो, आपके साथ भी गलत नहीं होगा। अब अगर मैं बात करूं हेल्थ की, तो हेल्थ को लेके थोड़ा सा आपको सजग रहने की ज़रूरत है, क्योंकि इस सप्ताह आपका ट्रैवल काफ़ी पॉसिबल दिख रहा है। ट्रैवल करते दिखाई दे रहे हो, चाहे आप ऑफिशियली जाएं, कहीं पर काम से जाएं, या कहीं पर किसी भी कारण से आपको ट्रैवल हो सकता है। ट्रैवल का मतलब है आ, अगर आप लॉन्ग ट्रैवल है उसमें आप थकान हो सकती है, रास्ते में खाना पीना ठीक नहीं हो सकता है, कई चीज़ें हो सकती हैं। तो ये आपको कार्ड सजेस्ट कर रहा है। ट्रैवल है तो ट्रैवल का ध्यान रखिए, जो दी बेस्ट क्लास आप अफोर्ड कर सकते हैं उससे जाइए। हाइजीन की थोड़े से जो स्थिति है उसको मेंटेन करके रखिएगा। बाहर के खाने को अवॉइड करिएगा, क्योंकि ट्रैवल है, काम के लिए आप अवॉइड नहीं कर सकते हो। खाने को बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा। एक मेरे साथी हैं, वो अगर एक आध दिन के लिए जाते हैं तो क्या करते हैं कि साथ में चने रख लेते हैं, अपनी पानी की बॉटल रख ली, चने रख लिए। अब क्या होगा कि चने एक तरीके से कंप्लीट डाइट हो जाती है। हमें मिनरल भी मिल रहे हैं, प्रोटीन भी मिल रहे हैं, फाइबर भी मिल रहा है, और पानी भी अपने पानी भी अपने घर का आरओ का ले लिया, ठीक है। तो उससे क्या होगा कि वो जो बाहर का एक खतरा बना रहता है कि हमारे को कोई भी गलत खाना मिल सकता है, तो उससे हमारे बचाव हो जाते हैं। तो जब बच जाते हैं तो आगे की ज़िंदगी अच्छी हो जाती है। तो इतना है ट्रैवल में आपको कुछ चीज़ों का जो ध्यान रखना है, और उसी बीच में अगर आप अपनी जो रूटीन एक्सरसाइज है उसको मेंटेन कर पाओगे तो nothing like that. So this was all about मकर राशि। Stay healthy, stay happy. अब मैं अगला कार्ड एक्वेरियस यानी कि कुंभ राशि वालों के लिए लेता हूँ, जिनका जन्म 21 जनवरी से 19 फरवरी के बीच में हुआ और आपके लिए कार्ड निकले हैं।
Death, nine of cups and three of wands. तो कुंभ राशि वालों के लिए बात करते हैं, शुरू करते हैं हम आपकी करियर की। तो करियर को लेके हो सकता है आपने अगर ध्यान से देखा हो डेथ कार्ड तो आप डर गए हो, है ना। यहाँ पर मतलब क्या है कि आप जो अभी जॉब कर रहे हैं वो एक संभावना है कि वो जॉब आपकी छूट सकती है या आप छोड़ सकते हो, दोनों संभावनाएं हो सकती हैं, है ना। पर उसके साथ साथ एक संभावना अपने आप पैदा हो जाती है। वो क्या? क्योंकि जब एक चीज खत्म होती है तभी दूसरी शुरू होती है और आपकी वो दूसरी चीज का बीज उसके छूटने के साथ ही डल जाएगा। यानी कि अगर आपको जॉब छूटती है या छोड़ दी जाती है, छुड़वा दी जाती है, तो आपका बीज डल गया दूसरा जॉब मिलने के लिए, और वो जॉब इस जॉब से बेहतर होगी। ये कार्ड सजेस्ट कर रहा है। आपके लिए मैसेज क्या है? जैसे मान लो आप बिजनेस पर्सन हो तो हो सकता है कि किसी के साथ आप जुड़े हुए कोई आपकी पार्टनरशिप छूट जाए, आपके एक दो बिजनेस से वो बिजनेस किसी कारणवश बंद हो जाए। बिजनेस अगर एक बंद हो गया तो थैंक यू देने के बाद मुश्किल लग रहा है ना, पर आपको पता होना चाहिए कि अगर कोई चीज़ आपके हिसाब से नहीं हो रही है, आपकी प्लानिंग के हिसाब से नहीं हो रही है, तो वो ऊपर वाले की प्लानिंग के हिसाब से हो रही है। तो आप खुद ही देख लो कौन समझदार है, आप या वो, राइट। जब वो ज़्यादा समझदार है तो आपके लिए क्या ज़्यादा अच्छा है उनको ज़्यादा पता है। तो अगर आपके मन के हिसाब से कोई चीज़ हो रही है बहुत अच्छा, मन के हिसाब से नहीं हो रही है तो और ज़्यादा अच्छा, क्योंकि अब वो उसके हिसाब से हो रही है। तो आपके साथ भी अगर कोई जॉब छूटता है आपका, कोई बिजनेस टूटता है आपका, कोई आपका पार्टनर छूट जाता है, doesn't matter, say thanks to supreme power कि मेरे को एक नई चीज़ मिलने के लिए तुमने रास्ते खोल दिए। तो जब आप इस तरीके से चीज़ों को एक्सेप्ट करोगे, अब देखिए वो जो रास्ता कल खुल रहा था वो आज खुल जाएगा, राइट। और अगर ऐसा होता है तो please write in comment section, share करिएगा। यूनिवर्स को पता तो चलना चाहिए कि यू आर फीलिंग ग्रेटिट्यूड, आपको ऐसा अंदर से एहसास हो रहा है कि यूनिवर्स ने आपका साथ दिया, देता है, सबका साथ देता है। हम हमारे मांगने में, हमारे एफर्ट्स में कमी हो सकती है, उसके देने में कमी नहीं होती है। ऐसा हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। एक्वेरियस राशि की अगर हम बात करें रिलेशनशिप की, तो रिलेशनशिप के लिए बहुत ही अच्छा कार्ड आया। I think you may feel that you are blessed कि आपको जो इतने अच्छे रिलेशंस मिले, आपको इतने अच्छे फ्रेंड मिले, इतने अच्छे कलीग्स मिले, इतने अच्छे बिजनेस एसोसिएट्स मिले हैं, इतने अच्छे रिश्तेदार मिले हैं, इतनी अच्छी गर्लफ्रेंड मिली है, इतना अच्छा बॉयफ्रेंड मिला है, कुछ भी।
कुल मिला के ये सप्ताह आपको ये हो सकता है फील कराए कि यू आर ब्लेस्ड, कि आपको इतने अच्छे रिलेशंस मिले हुए हैं। नए रिलेशन इस सप्ताह बनते नहीं दिखाई दे रहे। एक आपकी इनर फीलिंग इन डीप होती दिखाई दे रही है कि यू विल फील सेटिस्फाइड. अच्छा है, मेरे को रिलेशन बहुत अच्छे दिए, और अगर ऐसा हो तो मतलब don't forget to say thanks to almighty, क्योंकि जब जब जो हमें मिलता है साथियों उसकी जब जब हम थैंक यू देते हैं वो ऊपर रजिस्टर हो जाता है, हमारे अकाउंट में क्रेडिट हो जाता है, और जब हमें ज़रूरत होती है बिना हमारे डिमांड किए वो हमें मिल भी जाता है, है ना। तो आप ऐसा ज़रूर करिएगा। अब अगर मैं बात करूं एक्वेरियस राशि वालों के लिए हेल्थ की, तो हेल्थ के लिए बहुत अच्छा आज का बड़ा अच्छा ही रहा कि अधिकतर राशियों का हेल्थ के लिए बहुत अच्छा कार्ड है, क्योंकि साथियों जब हम हेल्दी होते हैं ना तो हमें रिलेशंस भी अच्छे से कर देख पाते हैं और हम अपने काम में भी फोकस अच्छा कर पाते हैं। तो एक्वेरियस कुंभ राशि वालों के लिए आने वाला सप्ताह अच्छी हेल्थ लेके आ रहा है। एंड दैट डजेंट मीन कि आप बाकी चीज़ों को इग्नोर करें। डाइट का जो आप ध्यान रखते हैं वो रखते रहिए, जो एक्सरसाइज करते हैं, योगा करते हैं, जुम्बा जाते हैं, जिम जाते हैं, वॉक करते हैं, आ, कुछ भी करते हैं आप उसको ज़रूर कंटिन्यू रखिएगा। So this was all about कुंभ राशि एक्वेरियस। स्टे हेल्दी, स्टे हैप्पी। अब मैं आज का आखिरी पाइसेस यानी कि मीन राशि लेता हूँ, जिनका जन्म 20 फरवरी से 20 मार्च के बीच में हुआ और आपके लिए कार्ड निकले हैं। Seven of pentacles, four of pentacles and the fool. तो पाइसेस राशि वालों के लिए अगर हम लोग बात करें करियर की, तो करियर के लिए अच्छा कार्ड है। अच्छा कार्ड है, यूं कह सकते हैं कि आ, कुछ नया शुरू होता दिखाई दे रहा है, ऐसा नहीं है, पर जो आप काम कर रहे हैं उसमें अच्छे आपके रिजल्ट्स आते दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। पर आपके साथ एक दिक्कत यह भी है कि आप हर थोड़ी देर बाद ना अपने रिजल्ट को एवुलेट भी करना चाहते हो कि देखें आप कितना, मान लो आपकी फैक्ट्री है अपनी, तो हर थोड़ी देर बाद प्रोडक्शन को आपको खुद देखना लगता है। मत करो, उसके लिए एक सुपरवाइजर रख दो ना, आप उससे क्वार्टरली या मंथली या वीकली आप उससे रिपोर्ट लेते रहो। आप मतलब मैक्रो मैनेजमेंट करो, माइक्रो नहीं। ये कार्ड आपको सजेस्ट कर रहा है। आप माइक्रो में चले जाओगे ना तो आपकी जो इनर क्वालिटी है आप उसी में ही उसको खो दोगे। आप उसको दूसरों को डेलीगेट कर दो, उनको करने दो, उनसे आप रिपोर्ट लेते रहो, है ना। इस तरीके से करोगे तो आपकी ग्रोथ और ज़्यादा होती दिखाई देगी, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं पाइसेस मीन राशि वालों के लिए रिलेशनशिप की, तो रिलेशनशिप को लेके भी कार्ड आपको सजेस्ट कर रहा है कि आपके लिए कि आपका एक ये नेचर है कि आप अपने रिलेशंस किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहते हो। यानी कि जैसे आपको लगता है कि जो आपका दोस्त है वो आप ही का रहना चाहिए, आपकी कोई फ्रेंड है तो आप ही की रहनी चाहिए, किसी और से फ्रेंडशिप ना करे, आपका छोटा भाई उससे बात ना करे, आपकी भाभी उससे बात ना करे, आपकी बहन उससे बात ना करे। नहीं, ये जो आप पॉजेसिवनेस है ना आपका, पॉजेसिव आप रिलेशंस को लेके, आप इसको छोड़ दो। बहुत सिंपल सी बात है साथियों, क्या चीज बंद होती है तो फूलती है, कुछ भी नहीं होती। हवा को आप बंद करोगे खराब हो जाएगी, पानी रुकेगा खराब हो जाएगा, पैसा एक जगह रुकेगा खराब हो जाएगा। जो जो चीज़ बहती रहती है ना तभी वो फ्रेश रहती है। आप भी रिलेशंस को बहने दो। अगर कोई रिलेशन आपके साथ नहीं रुक पाएगा तो आपको उसको बांध के रखने में भी रुकेगा नहीं आपके पास। उसको बहने दो, इंजॉय करने दो। जो आपका दोस्त है, जो आपकी सहेली है, वो आपके साथ रहने वाली है या रहने वाला है, आप उससे निश्चिंत रहो। और अगर उसको नहीं रहना तो आप कितनी भी पाबंदियां लगा दो, आप उसको रोक नहीं पाओगे, है ना। बहने दो, समीर की तरीके से, ठंडे हवा के झोंके के तरीके से अपने रिलेशंस को भी बहने दो। अब देखो कितने अच्छे प्रगाढ़ हो जाते हैं। अब अगर मैं बात करूं मीन राशि वालों के लिए हेल्थ की, तो हेल्थ के लिए कार्ड आपको सजेस्ट कर रहा है कि यस, थोड़ी सी प्रॉब्लम शायद चल पा चल रही है आपकी हेल्थ में, आप कुछ करना भी चाह रहे हैं पर आपको डर लगता है। लाइक डॉक्टर ने कहा कि इस तरीके से आपको ट्रीटमेंट लेना है, आपको डर लगता है कि यार ले लिया तो बाकी पीछे क्या होगा, मेरे बच्चों को कौन देखेगा, मेरे घर वालों को कौन देखेगा, मेरे पापा को कौन देखेगा, मेरी मम्मी को कौन देखेगा। यस, सोचना अपनी जगह ठीक है, पर एक कैलकुलेशन प्रॉपर कि मान लो कि आपको किसी ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत है, तो आपके वो जो एक हफ्ते का हॉस्पिटलाइजेशन है उस बीच में आप इंतजाम कर दो अपने घर वालों के लिए, तमाम रास्ते मिलते हैं, है ना। आ, अब हर किसी का क्योंकि ये केस अलग-अलग हो सकता है तो मैं यहाँ पर तो इंडिविजुअल का सजेशन नहीं दे सकता, राइट। पर हाँ, अगर आपको इंडिविजुअल का सजेशन चाहिए कमेंट सेक्शन में लिखो, डीएम करो, मैं आपको सजेस्ट करूँगा, जो गाइडेंस दे सकता हूँ मैं ज़रूर दूंगा आपको। पर आपको ये करना पड़ सकता है इस सप्ताह, और करना चाहिए, रादर कार्ड सजेस्ट कर रहा है करना चाहिए। थोड़ा सा रिस्क लीजिए। हो सकता है आपको लगे कि यार मैं अगर आ, बच, पापा मम्मी को अगर इनके साथ रखूंगा तो वो दिक्कत हो जाएगी। एक बार रख के देख लो, अंधविश्वास मत करो, कैलकुलेटेड रिस्क लेके देख लो। वो मम्मी पापा के लिए भी हो सकता है, बच्चों के लिए भी हो सकता है, क्योंकि सेहत का ध्यान रखना जरूरी है। उसको मेंटेन करने की, उसको ठीक करने की आपकी पर्सनल जिम्मेदारी है, उसको कोई और नहीं कर पाएगा। मान लो कि ऑपरेशन होना है, वो तो आपका होएगा ना, दूसरे लोग कुछ नहीं कर पाएंगे। सब चीज़ का इंतजाम करके आप आगे बढ़ो, अच्छा होएगा। आ, अगर आपका ऑपरेशन भी है, कोई ट्रीटमेंट भी चल रहा है, you will come with flying colours, आप एकदम ठीक हो जाओगे, हेल्दी लाइफ जीने लग जाओगे, राइट। तो इसको ज़रूर करके देखिएगा, इतना कैलकुलेटेड रिस्क लीजिएगा, आप ठीक हो जाएंगे, अच्छे रहेंगे। So this was all about Pisces मीन राशि। Stay healthy, stay happy. तो साथियों ये था इस सप्ताह यानी कि 28 मार्च से 3 अप्रैल का साप्ताहिक राशिफल। आप अगर मेरे को सजेस्ट करना चाहें कि मैं किन टॉपिक्स पे वीडियो बनाऊं तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखिए। आ, मेरी कोशिश रहेगी कि जो जो मेरे को मैक्सिमम टॉपिक मिलेंगे मैं उन पे वीडियो बना के आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। So stay healthy, stay happy.